अब हमें समझना पड़ेगा चेंज एटिटूट चेंज लाइफ अगर आपने आज के टाइम के अंदर अपने एटिटूट को बदला नहीं तो आपकी जो जिन्दगी है वो बदलेगी नहीं क्योंकि यहाँ पर बहुत ही अच्छा थोड लिखा हुआ है इसका मतलब यह होता है पूराने रास्ते कभी भी आपको नहीं मंजिल की और लेकर नहीं जाएगे नहीं चावी जो होती है वो पूराना ताला जो है वो खोलती नहीं है पुरा ने ताला अगर हमें खोलना है तो पुरा नहीं चावी चाहिए और नहीं अगर खोलना है तो नहीं चावी भी चाहिए तो उसी तरीके से हमें अपने attitude को change करना पड़ेगा और change जब अपना attitude होगा तो अपनी जिंदगी भी change होगी clear हो रहा है आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर आप लोगों के सामने एक secrets जो मैंने अभी तक आप लोगों के पास रखा था वो अब आप लोगों के बीच में share करना चाहोगा कि एक successful manager अगर हमें बनना है तो हमारे ये चार core चीजों के उपर हमें काम करना है जिसको कहा जाता है K-A-S-H जिसको कहते है काश तो अब मैं आप लोगों को एक बात यहाँ पर share करना चाहोगा कि कास के अंदर जब बात आती है तो बहुत सारे लोगों के mind में बात आती है कैस की और बहुत सारे लोग काम की सिसके उपर करते हैं C-A-S-H सही है तो C-A-S-H का मतलब होता है K-A-S-H मतलब कि आपको अगर अपना कैस बढ़ाना है तो आपको काम कहा करना पड़ेगा कास के उपर क्लियर हो रहा है कितने लोग यहाँ बैठे ऐसे हैं जिनको अपनी तनखा जो है वो महिने की बढ़ानी है एक बार हाथ खड़ा करे कितने लोग यहां बैठे ऐसे है जो लोग चाते है कि भाई मेरा प्रोफिट जो है वो बड़े या मेरी इंकम जो है वो बड़े वो हाथ कड़ा करे तो सिंपल चीज है आज के बाद अगर कैस बड़ानी है तो चेक कर लो आपका कास बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है क्योंकि कास बढ़ाना आपके हाथ में है कैस बढ़ाना उपर वाले के हाथ में तो आपको काम करना पड़ेगा कास के उपर जहाँ पर के फॉर कहते है नॉलेज ए फॉर कहते है एटिटूट आज के बाद ए फॉर एपल साला कोई बोलेगा नहीं A for Apple कोई नहीं बोलेगा A for Attitude ही बात करेगे क्योंकि Attitude strong होगा जिन्दगी बदल पाओगे बच्चे थे तो A for Apple सही था अब A for Attitude के उपर काम करना है S for आएगा Skill आपको अपनी Skill डवलप करनी बड़ेगी क्योंकि आज उसी इनसान को आगे बढ़ाया जाता है जिसके अंदर कुट कुट कर Skill बड़ी बड़ी होती है अलग-अलग चीजों के उपर काम करने को लेकर और उसके बाद आता है A for Habit एक बार चेक करना पड़ेगा अपनी आदते जिसके उपर हम detail में बात करेगे तो आज ये journey हमारी जो discussion होगी ये class के उपर हम बात करेगे और class के उपर ये सारी discussion हमारी चलेगी तो सबसे पहला topic हम यहां पर लेगे के और के फॉर हम बात करेगे knowledge तो अभी तक हमने जो एक गंठे के अंदर discussion किया वहाँ पर वही बात चल रहे थी कि जिन्दगी में कामियब होना है तो knowledge बढ़ाना बढ़ेगा अब बात करते हैं knowledge का actual मतलब क्या होता है बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि मुझे आता है तो मैं सबसे आगे बढ़ पाओगा मुझे जितना बता है उससे मैं कामियब हो पाओगा ऐसा जरूरी नहीं है क्योंकि knowledge की definition actual में जो निकल कर आती है वो कुछ ऐसी है knowledge का मतलब होता है information plus action is equal to knowledge plus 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 action बहुत सारे लोगों को problem यही है पता बहुत कुछ है और आज जो बाद हम यहाँ पर कर रहे है बहुत सारे लोगों को पहले से ही बहुत सारी चीज़े पता है लेकिन problem यह है करते नहीं है और जब करोगे नहीं तो कामियाब होगे नहीं जैसे कि example यहाँ पर लेना चाहोगा और आपको clear करवाना चाहोगा कितने लोगों को पता है कि कामियाब होने के लिए रोज सुबा जल्ले उठना चाहिए सब को पता है कितने लोगों को पता है कि रोज सुबा उठकर एक्सोसाइस करना चाहिए अपने हेल्थ को मैंटेन करने के लिए कितने लोगों को पता है रोज सुबा उटकर एक ग्लास दूद पीना चाहिए हेल्थ को बहतर बनाने के लिए और कितने लोगों को पता है कि भार का फास फूड खाना नहीं खाना चाहिए अब सवाल ये होता है पता सब कुछ है करते कितने है तो अब दूसरा सवाल ये रहेगा कि इतने लोग रोज सुबा जली उठ जाते है तो पता सब को है उठते हैं चुनिंदा लोग जो पाच प्रतिशत वाले होते हैं वो भी ब्रह्म मुरत में उठते हैं जहाँ पर वो अपने आपको उपर वाले के साथ कनेक कर सके बहुत सारे लोग सुबा उठने के बाद एक्सोसाइस के उपर फोकस नहीं करते हैं उनकी बोडी टाइम पर उनको साथ नहीं देती है और बहुत सारे बिदनसमेन लोगों को मिला हो उनका गोल्डन प्रेट जब आता है उनकी जिन्दगी में 10X ग्रोथ करने का उसी टाइम प लोग ऐसे होते हैं जिन लोगों को काम्याब होना होता है लेकिन अच्छा खाना अच्छी चीजों को अंदर लालते नहीं है पता है लेकिन फिर भी डालते नहीं है पाव बजी आ जाती है तो मुमें पानी आ जाता है गुलाब जमून आ जाता है मुमें पानी आ जाता है ब पता है भार का फूट खाने से हमारी सेहत बिगड सकती है फिर भी हम खा लेते हैं अन चीजों की हम प्रैक्टिस करते हैं और हम अपना information जो है उसको converting नहीं कर पाते है knowledge में क्योंकि हम action नहीं ले पाते हैं तो अब हमें समझना ये बढ़ेगा अगर हम जानते हैं तो अब हमें करना पड़ेगा तो सवाल ये आता है करना क्या है तो करना को जैसा है हमें तीन चीजों का knowledge होना जरूरी है एक अच्छे manager बनने के लिए जहाँ पर पहला है self management दूसरा है team management और तीसरा है job management self management का मतलब है आपको खुद को पता होना चीए आप कौन हो और आपको करना क्या है दूसरा आता है team management अगर आप एक team को चला रहे हो run कर रहे हो तो आपको पता होना चीए team को कैसे आगे लेकर जाना है और last में आता है job जिस काम के लिए आपको अपनी company ने hire किया हुआ है क्या वो काम आप अपना 100% लगा कर दे रहे हो तो आपकी कामिया भी पकी है अगर नहीं दे रहे हो तो आपको clear करना पड़ेगा कि आप कर क्या रहे हो तो आगे बात करेगे one by one वर हम समझेगे सबसे पहले कि हमें अगर अपना self management करना है तो सुरुवात कहां से करनी है तो self management के अंदर आपको करना पड़ेगा सबसे पहले यहाँ पर daily learning जैसे मैंने 20, 20, 20 अप लोगों को बताया है तो मैं यह चाहूगा कि आज के बाद रोज सुबा एक गंटा आप अपने आपको दोगे क्या देगे यास कुछ लोग गुर गुर कर देख रहे है तो गुर गुर कर देखो मत अराम से easily बैठ कर बातचित करना है और समझना है कि जितना मैं आज आपको बताओगा उसके उपर आपको काम करना है दूसरा आपको करना क्या है prepare आपको करना है daily मतलब हर इंसान जब जोब पर जाएगा तो पहला एक घंटा आपको अपने आपको देना है भगवान को याद करना है prayer करनी है, प्रासना करनी है फिर पूरे दिन में आप करोगे क्या उसका टूडूलिश बनाना है क्योंकि जब आपने पूरे दिन की चरिया जब आपने तै कर ली होती है तो आप फोकस कर पाते हो अपने priorities काम के उपर उसके बाद आपको करना क्या है आपका grooming बहुत सरे लोग मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कंपनी को चलाने के लिए as a manager उस position के उपर बैटे है लेरे उनका dress code या उनके कपड़े देखकर ऐसा मैसूस नहीं हो रहा है कि वो किसी professional field के अंदर काम कर रहा है और कई लोगों को मैंने देखा है गोवा में जो कपड़े पहर के घुमने होता है वो पहन कर ओपिस आते है ओपिस में जो कपड़े पहनने होते है वो पहर कर साधियों में चले जाते है और जहाँ ट्रेनिंग के अंदर जो कपड़े पहरने होते है वो पहन कर हम कही और जगा चले जाते है तो grooming का मतलब आपको समझना पड़ेगा आपको अपने आपको बहतर ढंग से maintain करना पड़ेगा और ये maintain करने का मतलब ये है आपकी उपर से लेके नीचे की दुकान बहतर होनी चाहिए जिसको देखकर सामने वाले बंदे को नोक करने की इच्छा हो और एक बार ऐसा लगे कि म मैं एक बार एंटर करो वो तो grooming के अंदर क्या आ जाएगा हैस्टेल अगर आपकी है तो उसको maintain करना डाड़ी वगेर आप एप रख रहे हो तो उसको अच्छी तरीके से maintain करना आपके नाुन म थे जो है वो sécurité to time maintain करके चलना आपके कपड़े जो है उसको अच्छी तरीके से आपको maintain करके चलना है क्योंकि बहुत सारे लोगों की ऐसे हालत होती है वो साले जब आपिस के अंदर enter होते हैं बाकी के सब लोग बाहर बाग जाते क्योंकि उन्होंने जो पैरों के अंदर पैरे होते हैं सौक्स उसको धोय हुए नहीं होते हैं उसकी बास आ रही होती है और उसकी बास के कारण meeting जो है वो ब्रेक हो जाती है और ऐसा आप लोगों के साथ हुआ भी होगा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो जब एंटर होते हैं तो एंटर होने के बाद उनको देखकर ऐसा लगता है कि ये इंसान आया क्यों है यहाँ पर जैसे कि दो परस्तिती आपको मैं बताना चाहूगा एक अन्नोन परसन आपक के साथ बात करना पसंद करोगे पहली बार यस या नो जादतर लोगों का आंसर होगा नो लेकिन उसी के सामने एक परसन अगर सुट बूट पहन कर अच्छी तरीके से ड्रेस अब के अंदर आकर अगर आपके गबर के बार अगर आकर नो करे और बोले कि मैम आपसे दो मिट या सर आपसे दो मिट बात हो सकती है तो क्या आप उसको दो मिट दोगे या नहीं दोगे तो एक अन्नोन परसन जो आपका जानता पहचानता नहीं है अगर उसका ड्रेस कोट देखकर अगर आप उसको टाइम दे सकते हो तो जो टीम आपके साथ जुड़ी हुई है जो ओनर अगर अगर आपका सोरूम होगा तो अच्छा प्रोड़क आप बेच पाओगे सिंपल चीज आपको बता दो फिर आपको काम कहा करना पड़ेगा पंच्यालिटी कई बार कई लोगों का दिक्कत ये होता है जो मैंने आज आपको कमिंटमेंट कर दिया कई लोग ऐसा बोलते है फिर तो साले मैं मेरे बाप की नहीं सुनता हूँ तो आपकी कहां से सुनो तो कई लोगों का मैंसेट ये होता है कि इस दुनिया के अंदर ऐसा कोई इंसान पैदा ही नहीं हुआ जो मुझे सुदार सके या मुझे बदल सके तो वो किसी भी चीज़ के अंदर पंचल नहीं होते और पंचल नहीं होने के कारण होता ये है उनकी बातों के उपर लोग भरोसा करना दिरे दिरे बंद कर देते तो आपको पंचल होना पड़ेगा जहाँ पर एक लाइन हम बहुत सारे लोगों को बताते हैं जो एक बात का होता है न वही एक बात का होता है तो अब आपको समझना पड़ेगा अगर आपकी बात एक है तो आपका बात भी है कि इसका मतलब ये आपने जो कमिटमेंट कर दिया उसका मतलब वो पूरा होना चीए पंचल लिटी के साथ ताइम के उपर फिर अब आपको समझना पड़ेगा टाइम मेनेजमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी होता है कि जितना टाइम आज अपनी कमपनी के अंदर आप दे रहे है तो एक लाइफ आपकी होती है परसनल लाइफ और एक आपकी लाइफ होती है प्रोफेशनल लाइफ तो ये परसनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ को बैलेंस करके आपको चलना है कई लोग घर पर होते है और बात करते है धंदे की और धंदे पर होते है बात करते है घर पी और जब घर की बाद आप कर रहे हो अपने धंदे में तो वहाँ पर आपको डिश्ट अब होगा और जब आप घर पर जाकर आप बात करने वाले हो अपने धंदे की तो वहाँ पर भी डिश्ट अब होगा तो उसको आपको maintain करके चलना है 9-6 का time या 6-9 का time अगर आपने company को दिया है तो company के काम पर focus करो उसके बाद का time अगर आपने परिवार को दिया है वहाँ focus करो उसी इसाब से उसको mention करो और बहुत ही अच्छा ज़रूरी है self management के अंदर आपको अपना एक अच्छा finisher बनना अगर 6 गेंद बची हुई है और सवाल ये है कि 30 रन अगर हमें करने हैं तो ये 30 रन करने के लिए हम किसको invite करेगे इंडियन cricket team के अंदर बहुत सरे लोगों के नाम आएगे लेकिन आज की time में पूरी इंडिया के अंदर उसी का नाम लिया जाता है जो एक अच्छा finisher है अब बहुत सरे लोगों को मैं मिलता हूँ और बहुत सरे लोगों के साथ हमारी consulting होती है हम देखते है कुछ लोग काम करना सुरू कर देते है और अच्छे level पर काम करना start भी करते है लेकिन problem यह होता है दिन खतम हो जाता है उनका काम खतम नहीं होता है क्योंकि उन्होंने finish ही नहीं किया होता है अपने काम को सुरू कर दिया होता है तो एक चीज़ आपको अपने दिमाग के अंदर गाठ बन कर रख देनी है जो काम आपने आज हाथ में लिया उसको एक या दो गंटे का time लेकर उसको खतम करो finisher बनो क्योंकि अच्छा काम अगर आपने पूरा कर लिया आज के दिन के अंदर तो आप छोटी छोटी जीत से एक बड़ी जीत की और आगे बढ़ने वाले हो तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपको self management के अंदर आपको अपने अंदर क्या-क्या चीजों को develop करना है clear हो रहा है यहाँ पर अब आप लोगों को समझना यह है कि यह सारी चीज़े जब आप करना सुरू करोगे तो आप अच्छी तरीके से अपनी life के अंदर grow हो कर पाओगे अब दूसरी चीज़े में आप लोगों को बताना चाहोगा जो होता है team management तो team management के अंदर अगर आपको कामियाब होना है तो आपको सबसे पहले करना क्या पड़ेगा team management के अंदर आपको कामियाब होने के लिए आपको करना पड़ेगा daily brief meeting with your team रोज सुबा उठकर अपनी company का एक culture बना लो रोज भगवान को हम याद करेगे और भगवान को याद करके हम अपने काम की सुरुआत करेगे और जब भगवान को याद कर लिया फिर हम बात करेगे daily brief meeting जहां तीन चीज़ों के उपर बात होगी कल के दिन के अंदर क्या चीज अच्छा रहा good क्या रहा उसके बाद हम बात करेगे bad क्या रहा और उसके बाद हम का बात करेगे कि आज के दिन में हम करने वाले क्या है work क्या रहाए तो ये तीन चीजों के उपर हमारी बात होनी चाहिए ब्रीफ मिटिंग के अंदर जब हम अपने टीम के सास्थ सुबा का टाइम दे रहे और फिर दिम की सर्वात करो Second Team Management के अंदर क्या करना है Clear करना है हर परसन का Roll और हर परसन की Responsity क्योंकि role and responsibility जब आप clear करोगे तब जाकर ही आपको पता चलेगा आपकी team का हर बंदा क्या करेगा और आप क्या करोगे कई बार में देखता हूँ कई company के अंदर honor भी वही काम कर रहे team भी वही काम कर रही है team के अंदर के लोग भी वही काम कर रहे मतलब एक ही काम को 10-10 लोग लेकर बैठा है पच पच लोग लेकर बैठा है दो-दो लोग लेकर बैठा है और शाम का time पर जब पुछा जाता है कि आपने किया क्या तो बोला ये जाता है ये मेरा काम नहीं था ये काम तो इसका था blaming होता है तो वो clear होना चीए हर बर्सन का role and हर बर्सन की responsibility तब आप अच्छी तरीके सबने टीम को manage कर पाओगे आप सभी लोगों ने लगान movie देखी होगी यस दो गुना लगान देखा हुआ है तिन गुना लगान तो उस movie के अंदर जब cricket की टूनामेंट होती है वहाँ का सब जगास है और सब लोग वहाँ पर इखटा हो जाते है तो बुवन आकर वहाँ पर leader ऐसा बोलता है आज के बाद कोई भी बंदा अपनी बोल अपने एराके में आएगी वही पर भागेगा बाकी बोल कही पर भी जाये तो सब लोग इखटा होकर भागेगे नहीं तो वो यह learning दे रहा होता है आज के बाद हमरे टीम में हर बंदा वही काम करेगा जो इसकी responsibility के अंदर आएगा बाकी ऐसा नहीं वो free है तो वो सब करेगा तो वो clear करना ज़रूरी है थर्ड लेवल पर आपको क्या करना है work allocate करना है every team member को कई लोग senior बन जाते है एक अच्छी position पर पहुँच जाते है और वो ऐसा सोचते है अब ये सारा काम तो मैं ही करूगा तो ये मैं ही करूगा वाला जो attitude है या मेरे सही सारा काम सही होगा उसमें से अब आपको बाहर आना है आपको एक coach का role play करना है बोल और बेट आपके हाथ में रहेगी लेकिन आप और लोगों को तैयार करोगे आप खूद खिलने के लिए जाओगे नहीं तो एक अच्छी महान टीम जब आपको बनानी होती है तो आपको सिखना पड़ता है work allocate क्योंकि बहुत सारे लोगों के हाथ में से काम छुटते ही नहीं वो सोचते ये है कि इस दुनिया में पैदा हुआ हूँ मैं इस काम को करने के लिए तो मेरे से बहतर कोई करेगा ही नहीं उधर ही आप रुख जाओगे तो आपको करना ये पड़ेगा लोकों को सिखाना पड़ेगा और लोकों को काम बाटना पड़ेगा सारा काम खुद लेकर मत बैठो और कई लोग ऐसे भी हो जाते है कि सर ने बोला था किरन सर ने के सारा काम बाट देना है तो फिर सारा काम सबसे करवाएगी और खोद आरा को करना ये है कि हर टीम मेंबर का ग्रोथ, फ्यूचर का प्लान उनको तैयार करके देना है आज कोई इनसान आपको 5 साल, 10 साल अपनी जिंदगी के देगा क्यूँ? क्योंकि 5 साल अगर उसने अपनी जिंदगी के दिये हुए है तो ये चाहेगा कि 5 सल के बाद मैं एक अच्छी position पर पहुँचो तो आपको हर इंसान को जब आप उसका growth future का plan बना कर दोगे तो वो आपकी ही company के अंदर बैठे बैठे कही और जगा resume नहीं देगा क्योंकि बहुत सारी company के अंदर हमने देखा है company के ही office में बैठे कर वो resume डाल देते हैं किसी और जगा और interview देना शुरू कर देते हैं और दो दिन के लिए बिमार हो जाते हैं suddenly और फिर दो दिन के बाद आते हैं तो पता चलता है कि ये भाई साब तो उदर लग गया है काम के लिए तो ऐसे बहुत सारे लोग हमने देखे तो वो अपने ही जगा पर अपना future नहीं देख रहे क्योंकि इन लोगों को कहा जाता है monkey mindset और आज बहुत सारे लोगों का ऐसा mindset fit हो गया है कि जॉब में switch करूगा तो 30% का growth मिलेगा तो वो बार बार 6-6 मैने सालसाल बर्यों के अंदर जॉब को switch करते जाते हैं बदलते जाते हैं तो ऐसे लोगों के लिए में बोलना चाहूगा पांस साल अगर पांच कंपनियों में आप काम कर रही हो तो अपना future चेक कर लो और एक ही जगा जब 7 साल आप काम करोगे तो 5 साल के बाद अपना future काम करना है एक कंपनी के लिए committed होना है और उस कंपनी को बोल देना है जिन्दगी अब तेरे नाम मुवी तो देखी होगी ना तेरे नाम संकी था बंदा तो तेरे नाम हो जाना है और तेरे नाम होकर जब आप काम करना सुरू कर देते हो ना आप उस company के valuable person बन जाते हो और उस company के growth में सबसे बड़ा हाथ आपका होता है तो वो होना जरूरी है और last में आता है आपको बार-बार अपनी team को appreciate करना है और reporting और feedback time to time आप लोगों को देना है तो सबसे पहला मैं चाहूगा appreciation का मतलब क्या होता है कितने लोगों की साधी हो चुकी है एक बार हाथ खड़ा कर कितने लोगों ने घर से जब खाना आता है अच्छा खाना जब खाते है तो compliment करते हैं कि खाना बहुत बढ़िया था वैली गुट जो लोग compliment करते हैं उनको ये chance रहता है कि अगली बार भी अच्छा खाना मिले येस या नो तो एक इनसान जब अच्छा काम करता है तो उसको आप compliment करने से अटक क्यों जाते हो क्योंकि बहुत सारे businessmen लोकों को जाकर हम पूठते हैं कि सर आप लोकों का अच्छी तरीके से appreciation क्यों नहीं करते हो तो बोलते हैं सर appreciate जब लोकों को कर देते हैं तो लोकों का mindset बन जाता है कि अब मेरे से बहतर करने वाला कोई नहीं है अगले ही दिन cabin के अंदर enter हो जाते हैं और बोलते हैं मेरा पगर बढ़ाओ मेरी salary बढ़ाओ तो उसके कारण हम लोकों को appreciate ही नहीं करते हैं फिर मैं counter question करता हूँ आपको भी और आपके leaders को भी कि सर आपकी team में एक ऐसा इंसान है जो कभी salary बढ़ाने को लेकर बात ही नहीं कर रहा है और दूसरा एक इंसान है जो हर बार आकर बुलता है मेरी तनखा बढ़ाओ तो कौनसा इंसान आपके लिए अच्छा है तो कई लोग बुलते हैं सर पहला वाला अच्छा है सर बात गलत है ऐसे लोग जो आपके साथ growth करना नहीं चाहते है अपनी तनखा बढ़ाना नहीं चाहते है मतलब उनका mindset fix बन चुका है ऐसे लोगों से बाहर निकलो आपके साथ काम करने वाले ऐसे लोग चाहिए जिनको हर साल growth की भूखो आगे बढ़ने की भूखो और उनको कुछ extra चीए क्योंकि जब कोई इनसान 10,000 की salary से 20,000 पर पहुचता है 20,000 की salary से 30,000 पर पहुचता है उसकी जिम्मेदारी भी बढ़ती है लेकिन हम लोगों को ये आता नहीं है कि हम उससे वो काम ले कैसे अब दिक्कत हमें ये हो जाती है कि 10,000 वाला इंसान भी हमें महगा पड़ता है क्यों? क्योंकि हमें पता नहीं है कि 1,000,000 का काम लेना कैसे और कई कंपनियों के अंदर जाते है लाख-लाग रुपे की salary होती है उन लोगों की तो पता चलता है कि लाख रुपे जब कंपनी दे रही है तो वहाँ पर 1 करोड का profit भी उनसे ले रही है तो हमें ये सिखना पड़ेगा कि जब हम किसी को appreciate करते है और उसके बाद अगर वो grow होना चाता है तो उस growth के साथ उसको responsibility देनी पड़ेगी work allocate करना पड़ेगा और जिम्मेदार बना पड़ेगा फिर बाद आती है reporting लेना और उसके बाद बाद आती है उसको feedback देना कई कंपनियों के अंदर में लोगों को बताता हूं leaders को बताता हूं, managers को बताता हूं आज अगर आपने अपने team का पूरे दिन में क्या काम किया अगर उसका report आपने नहीं लिया है मतलब आप लोगों को free की तनखा दे रहे है free की तनखा का मतलब यह होता है कि पूरा दिन वो आए उन्होंने काम किया लेकिन आपने उस काम को चेक किया ही नहीं कि उन्होंने किया क्या है और आपने feedback दिया ही नहीं कि अब आपको करना क्या है तो लोकों के mind में जो आएगा वो करते जाएगे और वो अपने mind के हिसाब से काम करेगे आपकी company grow नहीं होगी क्योंकि आप अगर एक senior position के उपर person हो आपकी जिम्मेदारी ये होनी चाहिए कल के दिन में लोकों से क्या काम करवाना है उसका planning आज शाम को आपके desktop के उपर या आपकी diary के अंदर हो जाना चाहिए क्योंकि advance plan लेकर जब आप चलोगे तो लोग आपको वो काम करके देगे अगर लोकों से काम आप मांगोगे ही नहीं तो लोग कुछ करके देगे ने तो ये सारी चीज़े जो मैंने आपको बताई वो team management के अंदर आपको करना है और ये team management वाली चीज़े जब आप करना सुरू करोगे तब ही आप अच्छी तरीके से team को grow कर पाओगे